हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो में मैं दोस्तों आप सभी के लिए लेकर आया हूँ इन्फिनिक्स की तरफ से सात ऐसे स्मार्टफोन जो आपको बहुत ही कमाल के मिल जाते हैं। और दोस्तों अगर आप एक इन्फिनिक्स का फ़ोन खरीदने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और एक लाइक भी ज़रूर कर दीजिए। इस वीडियो में मैं इन सातों स्मार्टफोन्स के अंदर कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा कि आपका बजट अगर कम है तो आपको कौन सा खरीदना चाहिए, थोड़ा बजट ज़्यादा है तो कौन सा। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और ऑनलाइन सेल लगती रहती है, फ़ोन्स के रेट कई बार कम भी हो जाते हैं, हो सकता है आपको सस्ते मिल जाए। लेफ्ट साइड पर व्यू प्रोडक्ट्स पे क्लिक करके रेट चेक कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों बात करते हैं अब सबसे पहले फ़ोन के बारे में जो आपको मिल जाता है इन्फिनिक्स का smart six plus. Smart six आपको दोस्तों दो तीन मिलते हैं, smart six H D, smart six और ये है दोस्तों स्मार्ट सिक्स प्लस। तो दोस्तों ये आपको मिल जाता है आठ हज़ार का। इसके अंदर दोस्तों आपको सबसे बड़ी चीज़ ये मिल जाती है, तीन जी बी रैम दी गई है लेकिन चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो इसके अंदर आपको आठ हज़ार में स्टोरेज काफ़ी अच्छी मिल जाती है दोस्तों। और डिस्प्ले का साइज़ भी काफ़ी बढ़िया मिल जाता है, साढ़े छः इंच से थोड़ा सा और ज़्यादा ही six point eight two inches के आसपास इसके अंदर आपको I P S H D plus display मिलती है। डिस्प्ले की जो क्वालिटी है दोस्तों रेट के हिसाब से आपको सही मिल जाती है। डिज़ाइन है नॉच वाला, बाकी कलर्स वगैरह काफ़ी बढ़िया है तो दिक्कत आपको नहीं होगी। कम बजट के अंदर इसके अंदर आपको डिस्प्ले का साइज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। डिज़ाइन तो आपको नॉर्मली मिलता है, अगर पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। इसी के साथ दोस्तों इसके अंदर आपको स्टोरेज काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। डिज़ाइन इसका आपको बिल्कुल मिरर टाइप में मिल जाता है, काफ़ी ज़्यादा ग्लॉसी शीशे की तरीके से बैक पैनल मिल जाता है, लेकिन प्लास्टिक के टाइप का। और आप देख सकते हैं दोस्तों स्क्रैचेस वगैरह आसानी से आ जाते हैं इस पर। मतलब आप आज इसको खरीदेंगे और दो तीन दिन में स्क्रैचेस आ जाएंगे, तो आप खैर ख्याल रखिएगा, इसका थोड़ा केयर से यूज़ करिएगा। कैमरे इसके अंदर आपको नॉर्मली मिलता है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे सिम की ट्रे दी गई है, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। टाइप सी पोर्ट तो इसके अंदर आपको नहीं दिया गया, USB to micro USB cable ही मिलती है। राइट साइड पर वॉल्यूम के बटन्स और पावर का बटन है। फिंगरप्रिंट स्कैनर आपको मिल जाता है दोस्तों बैक पैनल पे। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है इसके अंदर, तो नॉर्मल एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाएगा। और दोस्तों ये फ़ोन नॉर्मल यूज़ के हिसाब से इसके अंदर आपको मीडियाटेक का जी ट्वेंटी फाइव प्रोसेसर मिलता है, तो परफॉर्मेंस आपको एवरेज ही मिलती है। अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं तो दिक्कत नहीं होगी आपको। बाकी दोस्तों अगर आपका बजट आठ हज़ार तक का ही, आप उससे ऊपर बिल्कुल भी नहीं बढ़ सकते, तो आप ये फ़ोन खरीद सकते हैं। बढ़िया डिज़ाइन, अच्छी बैटरी और काफ़ी बढ़िया स्टोरेज और अच्छी डिस्प्ले के लिए ये खूबियाँ इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती हैं। बाकी कैमरे की परफॉर्मेंस और हैवी यूज़ के अंदर दोस्तों ये फ़ोन एवरेज है। चलिए बढ़ते हैं अब अगले फ़ोन की तरफ जो आपको मिल जाता है दोस्तों इन्फिनिक्स का Hot 11 2022। अब इसका रेट दोस्तों उससे कोई ज़्यादा नहीं है, सिर्फ तीन सौ रुपये महंगाई है। ये आपको मिल जाएगा दोस्तों आठ हज़ार तीन सौ का। तो इसके अंदर दोस्तों आपको जो इसका प्राइस मिलता है थोड़ा सा ही फ़र्क है। Hot 11 2022 आपको आठ हज़ार तीन सौ में मिल जाता है। इसके अंदर भी आपको वही खूबियाँ दी गई हैं, लेकिन कुछ चीज़ों में ये और ज़्यादा बेटर है। इसके अंदर आपको दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। तो दोस्तों इसके अंदर आपको जो रैम और स्टोरेज मिलती है वो काफ़ी बढ़िया मिल जाती है स्मार्ट सिक्स प्लस की तरह, लेकिन इसके अंदर आपको रैम और ज़्यादा दी गई है। डिस्प्ले का साइज़ तो वैसे मिलता है, लेकिन इसके अंदर आपको I P S full H D plus display मिलती है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी इसके अंदर आपको और भी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है और डिज़ाइन भी ज़्यादा अच्छा है दोस्तों। इसके अंदर आपको पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन दिया गया है, तो दोस्तों ये चीज़ भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है इसके अंदर।
इसी के साथ दोस्तों बैक साइड से भी इसका डिज़ाइन आप देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा आपको ग्लॉसी शाइनी मिल जाता है। लाइट की रिफ्लेक्शन काफ़ी बढ़िया लग रही है इसके बैक पैनल पे। और दोस्तों क्वालिटी इसके अंदर भी वैसे ही स्क्रैचेस वगैरह आसानी से आ जाएंगे, तो केयर वगैरह से जो है थोड़ा सा आप यूज़ करिएगा। इसी के साथ दोस्तों कवर भी यूज़ कर सकते हैं इसके साथ आप, तो स्क्रैचेस वगैरह तब भी कम ही आएंगे। बिना कवर के दोस्तों इसके बिल्कुल ही आप बस मत सोचिए कितने ज़्यादा स्क्रैचेस आ जाएंगे एक दिन में ही। बैक साइड पर इसमें आपको बैक साइड पर दो कैमरे मिलते हैं, थर्टीन एम पी का मेन कैमरा है, परफॉर्मेंस आपको नॉर्मली मिलती है। लेफ्ट साइड पर सिम की ट्रे दी गई है, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। टाइप सी पोर्ट इसके अंदर आपको मिल जाता है, ये चीज़ का काफ़ी बड़ा फ़र्क है दोस्तों, इसमें ये खूबी आपको मिल जाती है। राइट साइड पर आप देखेंगे दोस्तों तो फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें आपको साइड में दिया गया है पावर के बटन के अंदर। 8300 में दोस्तों बहुत ही कम ऐसे फ़ोन है, लगभग ना के बराबर, जिनमें आपको ऐसा फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड माउंटेड मिलता है। बैटरी इसके अंदर आपको मिल जाती है पाँच हज़ार एम एच की। और स्मार्ट सिक्स प्लस से जो इसके अंदर सबसे बड़ी खूबी ये मिल जाती है दोस्तों, इसमें आपको यूनिसॉक का tiger T six one zero processor दिया गया है, तो परफॉर्मेंस भी आपको इसके अंदर बढ़िया मिल जाती है। तो ज़्यादातर चीज़ों में दोस्तों सिर्फ 300 का ही फ़र्क है। मैं तो कहूँगा अगर आप अपने दोस्त के साथ गए हैं तो उसके साथ उससे जो है उधार लेके तीन सौ रुपये महंगा ये Hot 11 2022 खरीद लिएगा अगर स्मार्ट सिक्स प्लस खरीद रहे हैं, क्योंकि परफॉर्मेंस बढ़िया मिल जाएगी, डिस्प्ले ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगी और दोस्तों रैम भी ज़्यादा है इसके अंदर। तो ये काफ़ी वैल्यू फॉर मनी है दोस्तों, 8300 में आप इस फ़ोन को खरीद सकते हैं। अब दोस्तों अगला फ़ोन है Hot 12 play, ये आपको मिल जाएगा 8500 का, साढ़े आठ हज़ार का। तो दो सौ रुपये आपको और ज़्यादा लेने पड़ेंगे दोस्त से। साढ़े आठ हज़ार में दोस्तों इसके अंदर आपको जो है डिस्प्ले के अंदर 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है, तो चलाने में काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लगता है। ये चीज़ इसके अंदर आपको बहुत ही कमाल की मिल जाती है। साढ़े छः इंच से और ज़्यादा डिस्प्ले इसके अंदर आपको मिल जाती है दोस्तों, उसी पंचहोल कैमरे वाले डिज़ाइन के साथ। I P S H D plus display की जो क्वालिटी है दोस्तों मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ, बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके। तो डिस्प्ले का डिज़ाइन भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है और इसी के साथ दोस्तों कलर्स वगैरह भी आपको काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। एच डी प्लस से दोस्तों डिस्प्ले फुल एच डी प्लस होती तो और ज़्यादा बढ़िया रहता, लेकिन 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट इस बजट के अंदर तो वो चीज़ तो बहुत ही कमाल की है। चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज इसके अंदर आपको मिल जाती है। डिज़ाइन दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है इसका, ब्लू कलर आपको कुछ इस तरीके से मिल जाता है। फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है बैक पैनल पे। कैमरे की परफॉर्मेंस दोस्तों फिर भी प्राइस को देखते हुए इसके अंदर आपको ठीक ठाक मिल जाती है, आपको दिक्कत नहीं होगी। इसके अलावा दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे इसको तो आपको सिम की ट्रे दी गई है और दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं इसके अंदर भी आप। तो ये चीज़ इसके अंदर भी आपको बढ़िया मिल जाती है। बाकी सभी फ़ोन्स के अंदर ऐसी खूबी है, ऐसे नहीं है किसी के अंदर आपको हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलता है, तो ऐसा चीज़ नहीं है दोस्तों किसी के अंदर भी। नीचे की साइड से आप देखेंगे तो टाइप सी पोर्ट इसके अंदर आपको मिल जाता है, ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। तो टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट दोस्तों इसके अंदर आपको दिया गया है। राइट साइड पर वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन। ऊपर की साइड से आप देखेंगे दोस्तों तो ऊपर की तरफ आपको प्लेन डिज़ाइन मिलता है। बैटरी मिल जाती है दोस्तों इसके अंदर आपको छः हज़ार एम एच की, तो बैटरी बैकअप इसके अंदर आपको और ज़्यादा बढ़िया मिल जाएगा। और टाइगर यूनिसॉक का tiger T six one zero processor इसके अंदर आपको दिया गया है, तो परफॉर्मेंस भी आपको बढ़िया मिलती है इसके अंदर। तो दोस्तों साढ़े आठ हज़ार में कंप्लीट स्मार्टफोन है ये, सभी features इसके अंदर आपको दोस्तों प्राइस के हिसाब से बहुत ही कमाल के मिल जाते हैं। फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है, परफॉर्मेंस भी बढ़िया है, डिस्प्ले भी अच्छी है, नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी है, डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है और बैटरी भी बढ़िया है।
चलिए बढ़ते हैं अगले फ़ोन की तरफ जो कि है इन्फिनिक्स का हॉट ट्वेल्व। अब दोस्तों हॉट ट्वेल्व आपको मिल जाएगा नौ हज़ार का, चार जी बी रैम चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज दोस्तों इसके अंदर आपको मिल जाती है। अब दोस्तों ये जो है पाँच सौ रुपये और महंगा है, तो मैं आपसे कहूँगा आप अपने दोस्त से पैसा भी मत मांगिए क्योंकि मुझे थोड़ा एवरेज ही लगा फ़ोन। इसके अंदर आपको features तो अच्छे मिल जाते हैं, लेकिन इससे और भी ज़्यादा बेटर ऑप्शन है उसको हम अभी देखेंगे। ये नौ हज़ार में दोस्तों आपको मिलता है। इसके अंदर भी दोस्तों आपको नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है डिस्प्ले के अंदर, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। रैम और स्टोरेज आपको four G B sixty four G B इसके अंदर आपको मिल जाती है। इसी के साथ दोस्तों डिस्प्ले इसके अंदर आपको दी गई है I P S H D plus. Display की क्वालिटी इसके अंदर भी आपको बढ़िया मिल जाती है, लेकिन डिज़ाइन जो है वो है नॉच वाला। पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन होता तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहता, जैसा हमने इससे पहले देखा था वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा था इस नॉच वाले डिज़ाइन से। आपको नॉच वाला अच्छा लगता है या फिर दोस्तों जो है पंच होल कैमरे वाला, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अब इस फ़ोन के अंदर आपको जो डिज़ाइन मिलता है वो भी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। पर्पल टाइप का कलर आप देख सकते हैं, इसका काफ़ी अच्छा लग रहा है। फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक पैनल पे दिया गया है। पीछे की तरफ ऐसा लग रहा है चार पांच कैमरे, लेकिन दोस्तों इसके अंदर आपको जो मेन कैमरा मिलता है वो मिलता है फिफ्टी एम पी पचास मेगा पिक्सल, और परफॉर्मेंस आपको कैमरे की इसके अंदर अच्छी मिल जाती है। बजट के हिसाब से इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस सही दी गई है। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे तो सिम की ट्रे दी गई है, दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। टाइप सी पोर्ट इसके अंदर आपको नहीं दिया गया। U S B to micro U S B cable मिलती है। राइट साइड पर वॉल्यूम के बटन्स और पावर का बटन, ऊपर से देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन है। इसके अंदर दोस्तों आपको छः हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है और मीडियाटेक का जी थर्टी सेवन प्रोसेसर इसके अंदर आपको दिया गया है। तो अगर आप एक थोड़े बहुत हैवी यूज़र हैं तो परफॉर्मेंस भी आपको इसके अंदर बढ़िया मिल जाएगी। तो दोस्तों जैसा आपको features जो हैं हॉट ट्वेल्व प्ले के अंदर मिलते हैं वैसे ही features इसके अंदर आपको मिल जाते हैं, बस इसका प्राइस थोड़ा ज़्यादा है। तो इसके अंदर दोस्तों आपको कैमरे की परफॉर्मेंस थोड़ी बेटर मिल जाती है और डिज़ाइन डिस्प्ले का नॉच वाला है, तो ये मुझे काफ़ी एवरेज लगा। अब चलिए बढ़ते हैं अगले फ़ोन की तरफ जो कि है दोस्तों इन्फिनिक्स का हॉट ट्वेल्व प्रो। अब दोस्तों प्रो के अंदर आपको जो features मिलते हैं वो काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं। सबसे पहली खूबी तो इसके अंदर आपको आठ जी बी रैम दी गई है एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज के साथ। तो एट जी बी रैम है, one twenty eight G B storage इसके अंदर, तो ये चीज़ इसके अंदर आपको बहुत ही कमाल की मिल जाती है। नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी दिया गया है, तो ये चीज़ भी काफ़ी बढ़िया है। डिस्प्ले का डिज़ाइन नॉच वाला है, I P S display दी गई है। दस हज़ार दोस्तों इसका प्राइस है छः जी बी रैम चौंसठ जी बी स्टोरेज के साथ। और अगर आप इसको बारह हज़ार का खरीदते हैं जो कि मेरे पास ही है, तो आपको आठ जी बी रैम मिल जाएगी दोस्तों एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज के साथ। तो eight G B one twenty eight G B वाला वेरिएंट आपको ये मिलता है बारह हज़ार का। प्राइस इसका काफ़ी ज़्यादा है। अब तो दोस्तों आपका दोस्त भी भाग जाएगा साथ में इसका प्राइस सुन के, वो कहेगा भाई ये तो मुझे मेरा फ़ोन ही आ जाएगा जितने पैसे मुझे लपेटेगा, इतने पैसे मुझसे उधार ले रहा है तो मैं तो खुद ही खरीद के चले जाऊँगा, इससे बढ़िया। नीचे की तरफ दोस्तों इसके अंदर आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाता है। फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें आपको बैक पैनल पे दिया गया है। फिफ्टी एम पी का मेन कैमरा दोस्तों मिलता है और परफॉर्मेंस आपको कैमरे की सही मिल जाती है। यूनिसॉक का tiger T six one six processor इसके अंदर आपको दिया गया है। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है तो परफॉर्मेंस भी बढ़िया मिलती है इसके अंदर। हैवी यूज़ के हिसाब से दोस्तों इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस अच्छी मिल जाती है। काम वगैरह आपको करना है फ़ोन से तो काफ़ी बढ़िया रहेगा। रैम और स्टोरेज भी काफ़ी बढ़िया है। इसी के साथ दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस भी आपको ठीक ठाक मिल जाती है और दोस्तों डिज़ाइन भी इसका काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। बैक साइड पर आपको डिज़ाइन जो मिलता है वैसे तो प्लास्टिक के टाइप का है, लेकिन थोड़ा दोस्तों आपको कुछ इस तरीके से पैटर्न दिया गया है जो काफ़ी ज़्यादा आपको मैट फिनिश में मिल जाता है, काफ़ी बढ़िया लगता है। अब अगला फ़ोन है दोस्तों नोट 11 सीरीज़ का फ़ोन जो कि थोड़ा पुराना हो गया लेकिन अभी भी दोस्तों बहुत दमदार फ़ोन है ये और बहुत सारे लोगों ने इसको बहुत पसंद किया। नोट 11s दोस्तों नोट 12 सीरीज़ चल रही है, लेकिन नोट 11s अभी भी बहुत ही तगड़ा फ़ोन है। नोट 11s के अंदर दोस्तों आपको डिस्प्ले में 120 ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है, तो चलाने में ये बहुत ही ज़्यादा स्मूथ मिल जाता है दोस्तों आपको। पंच होल कैमरे वाला डिज़ाइन दिया गया है, आईपीएस डिस्प्ले मिलती है और डिस्प्ले के अंदर आपको एजिस बेजल्स काफ़ी कम मिलते हैं। कलर्स क्वालिटी दोस्तों आपको बहुत ही कमाल की मिल जाती है। कुछ इस तरीके से आपको बैक साइड से डिज़ाइन मिल जाता है। ग्रीन कलर में दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया लग रहा है, मैट फिनिश में डिज़ाइन दिया गया है और 50 एमपी का मेन कैमरा मिलता है। परफॉर्मेंस भी आपको कैमरे की इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। इसी के साथ दोस्तों लेफ्ट साइड से आप देखेंगे तो सिम की ट्रे दी गई है इसके अंदर आपको कुछ इस तरीके से। और दोस्तों नीचे की साइड से आप इसको देखेंगे तो आपको जो है इसके अंदर आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाता है। चार्जर भी फास्ट है बॉक्स के अंदर ही, तो ये चीज़ भी काफ़ी बढ़िया है, थर्टी थ्री what का। राइट साइड पर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में दिया गया है पावर के बटन के अंदर। ऊपर की साइड से देखेंगे तो प्लेन डिज़ाइन है। मीडियाटेक का जी नाइन्टी सिक्स इसके अंदर आपको प्रोसेसर मिलता है, तो दोस्तों परफॉर्मेंस आपको बहुत ही बढ़िया मिल जाती है इसके अंदर। ये फ़ोन दोस्तों बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ के हिसाब से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं तो दोस्तों परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए, गेम वगैरह खेलने तो काफ़ी बढ़िया रहेगा। छः जी बी रैम चौंसठ जी बी की स्टोरेज मिल जाती है और इसका प्राइस चौदह हज़ार है, तो फोर्टीन थाउजेंड में आपको मिल जाता है दोस्तों ये। अब अगला फ़ोन है दोस्तों इन्फिनिक्स का नोट ट्वेल्व। अब दोस्तों ये है इन सभी फ़ोन्स में सबसे Best Phone, क्योंकि दोस्तों सबसे बेस्ट features में नहीं है, लेकिन प्राइस इसका बहुत बढ़िया है और प्राइस के हिसाब से features इसके अंदर आपको बहुत ही कमाल के मिल जाते हैं। दस से साढ़े दस हज़ार में आपको मिल जाएगा दोस्तों ये। इसके अंदर दोस्तों आपको दी गई है नोट ट्वेल्व के अंदर चार जी बी रैम चौंसठ जी बी के इंटरनल स्टोरेज। डिस्प्ले में वैसे तो सिक्सटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है और डिज़ाइन है नॉच वाला, लेकिन इसके अंदर आपको डिस्प्ले की जो क्वालिटी है वो इन सारे फ़ोन्स के कंपैरिजन में सबसे बढ़िया मिल जाती है दोस्तों। और प्राइस ऐसा भी नहीं है कि इसका पंद्रह हज़ार हो, सोलह हज़ार हो, तो दस हज़ार ग्यारह हज़ार में इसके अंदर आपको डिस्प्ले जो है एमोलेड मिल जाती है, तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। डिस्प्ले के कलर्स इन सभी फ़ोन्स के साथ आप देखेंगे इसके तो सबसे बढ़िया मिल जाते हैं। बैक साइड से भी काफ़ी बढ़िया आपको डिज़ाइन मिल जाता है, कुछ इस तरीके से लाइनिंग वाला पैटर्न मिल जाता है एस शेप में, और ऊपर से दोस्तों आपको काफ़ी ज़्यादा ग्लॉसी पैटर्न दिया गया है, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है, तो लुक वाइज भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। बैक साइड पर इसमें आपको मेन कैमरा फिफ्टी एमपी का मिल जाता है, पचास मेगा पिक्सल। रेट के हिसाब से दोस्तों आपको परफॉर्मेंस कैमरे की इसके अंदर सबसे बढ़िया मिल जाती है, क्योंकि प्राइस भी कम है और features इसके अंदर आपको कैमरे की भी काफ़ी बढ़िया मिल जाते हैं। लेफ्ट साइड पर सिम की ट्रे, नीचे की तरफ आपको टाइप सी पोर्ट मिल जाता है और दस साढ़े दस हज़ार में दोस्तों इसके अंदर आपको तैंतीस वॉट का चार्जर भी मिलता है बॉक्स के अंदर ही। फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में है, बैटरी मिल जाती है दोस्तों पाँच हज़ार एम एच की, एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से मिल जाएगा और मीडियाटेक का जी एटी एट प्रोसेसर दिया गया है, तो नॉर्मल परफॉर्मेंस के अंदर थोड़ी बहुत गेमिंग आप कर सकते हैं, इसके अंदर दिक्कत नहीं होगी, काम वगैरह कर सकते हैं, आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा। तो दोस्तों features आपको क्वालिटी वाइज इसके अंदर बहुत ही कमाल के मिल जाते हैं। सबसे बढ़िया चीज़ ये है कि प्राइस बहुत ज़्यादा नहीं है इसका, दस हज़ार तक आपको मिल जाता है, तो दोस्त भी आपका उधार दे देगा साथ में जो गया था। इसी के साथ दोस्तों इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी भी बहुत कमाल की मिल जाती है, कैमरा भी अच्छा है, features आपको क्वालिटी वाइज काफ़ी बढ़िया ही मिलते हैं। तो दोस्तों इन्फिनिक्स का नोट ट्वेल्व मुझे पर्सनली इन सब में सबसे ज़्यादा बढ़िया लगा रेट के हिसाब से। और दूसरा इसके बाद पसंद आया इन्फिनिक्स का note eleven S, जो आपको हैवी यूज़ के हिसाब से बहुत ही तगड़ा मिल जाता है। और दोस्तों अगर आपका बजट जो है बिल्कुल ही आपका दोस्त साथ से भाग गया बिल्कुल आपको छोड़ के, साढ़े आठ तक का ही आपका बजट है तो दोस्तों Hot 12 play भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहेगा, features आपको काफ़ी कमाल के मिल जाते हैं। तो मुझे दोस्तों ये तीन फ़ोन ज़्यादा पसंद आए, नोट 12 सबसे नंबर वन, उसके बाद note 11s और तीसरा Hot 12 play. आपको फिर भी कौन सा अच्छा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो इसको एक लाइक करके ज़रूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं, सब्सक्राइब आपने नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा दोस्तों वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर ज़रूर कर दिएगा Whatsapp और फेसबुक पर। और दोस्तों ऑनलाइन सेल लगती रहती है, फ़ोन्स के रेट कई बार कम हो जाते हैं, हो सकता है आपको और भी सस्ते मिल जाए। तो लेफ्ट साइड पर व्यू प्रोडक्ट्स पे क्लिक करके एक बार रेट ज़रूर चेक कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।